आज मैं आपके साथ पपीते की बहुत ही टेस्टी खीर शेयर करने वाली हूँ। पपीते की खीर को बनाकर व्रत में भी खा सकते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूँ प्रियंका। एक बार फिर से कल्पना किचन मैजिक में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फिर चलिए खीर को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे कच्चा पपीता और इसे अच्छे तरीके से धोकर पोंछने के बाद एक चाकू की सहायता से बीच से चीरा लगा लेंगे और पपीते को दो भागों में करने के बाद हम इसे चाकू से अच्छे तरीके से छील लेंगे और फिर एक चम्मच की सहायता से पपीते के अंदर के बीज बाहर निकाल देंगे और फिर घियाकस के बारीक वाले पोर्शन से इसे घिस लेंगे। इस प्रकार मैंने अपने सारे पपीते को घिस लिया है। अब हम चलते हैं अपनी गैस की तरफ। सबसे पहले हम गैस पर रखेंगे अपनी कढ़ाई और कढ़ाई के गर्म होते ही हम इसमें एक चम्मच देसी घी ऐड कर देंगे। जैसे ही हमारा घी मेल्ट हो जाएगा हम इसमें अपना घिसा हुआ पपीता डाल देंगे। पपीते को कढ़ाई में डालने के बाद हम इसे अच्छे तरीके से चलाते हुए मिला देंगे। पपीते को मिलाने के बाद हम इसे सात से आठ मिनट के लिए ढककर लो टू मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। सात से आठ मिनट के बाद हम अपनी कढ़ाई का ढक्कन हटाएंगे और पपीते को चेक करेंगे। पपीता हमारा सेवेंटी परसेंट तक कुक हो चुका है। अब हम इसमें दो कप दूध ऐड कर देंगे। दूध को कढ़ाई में डालने के बाद हम इसे अच्छे तरीके से चलाते हुए मिलाएंगे ताकि पपीता और दूध अच्छे तरीके से मिल जाएं। पपीता और दूध दोनों आपस में अच्छे तरीके से मिल चुके हैं। अब हम इसे एक बॉईल आने तक ढककर पका लेंगे। दूध में एक बॉईल आ चुका है। अब हम अपनी कढ़ाई का ढक्कन हटाकर इसे चला देंगे और अब हम खीर को दो से तीन मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर खुला ही पकाएंगे। दो से तीन मिनट खीर को पकाने के बाद हम इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें शुगर ऐड कर देंगे और साथ ही बारीक कुटाई इलायची का पाउडर डाल देंगे और कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। ड्राई फ्रूट्स में मैंने ऐड किया है बादाम, काजू और किशमिश। इन सभी चीज़ों को डालने के बाद हम इसे अच्छे तरीके से चलाते हुए मिला देंगे और खीर को एक से दो मिनट के लिए खुला ही पकाएंगे। एक से दो मिनट खीर को पकाने के बाद अब हमारी खीर एकदम परफेक्ट बनकर तैयार है। अब हम अपनी गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और खीर को सर्व के लिए एक बर्तन में बाहर निकाल लेंगे। इस प्रकार बहुत ही आसान तरीके से और बहुत कम सामानों से पपीते की खीर बनकर तैयार है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो आप इन्हें लाइक व शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।